नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है। स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। आज जुडिशरी की सीरीज में हम करने जा रहे हैं कि आईसी गोलकनाथ केस में क्या हुआ था। तो what happened in IC Golaknath case, इसको हम देखेंगे और ऐसा क्या हुआ जिससे कोर्ट को ये जजमेंट पास करनी पड़ी कि फंडामेंटल राइट्स जो है वो अमेंडेबल नहीं है। अगर आप जुडिशरी के एग्जाम्स की preparation कर रहे हैं तो हमारे कोर्सेज जुडिशरी के लिए अवेलेबल हैं। ये कोर्सेज Prelims और Mains दोनों ही प्रोग्राम्स के लिए अवेलेबल हैं, दोनों ही एग्जाम्स के लिए अवेलेबल हैं। आप इनको परचेज कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक के थ्रू। आप study iq पे विभिन्न माध्यमों से भी जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ इसके पीडीएफ आप मेरे टेलीग्राम चैनल @KapilLive से डाउनलोड कर सकते हैं। आप मुझे @KapilSikka Twitter handle पे भी फॉलो कर सकते हैं। हमें गोलकनाथ जजमेंट समझने के लिए एक बार 1950s और 51 के सिनेरियो को स्टडी करना होगा। अगर आपको याद होगा 1951 में एक केस आया था Shankari Prasad versus Union of India. Shankari Prasad versus Union of India में कोर्ट ये कहता है कि फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो अमेंडेबल हैं। ऐसा क्या हुआ था जिसमें कोर्ट को कहना पड़ा कि फंडामेंटल राइट्स अमेंडेबल हैं? आपको याद होगा 1950s का समय जब state governments land revenue land reforms करना चाह रही थी, स्टेट गवर्नमेंट कोशिश कर रही थी कि सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो देश का, तब आर्टिकल 19(1)(f आपके कॉन्स्टिट्यूशन का उन्हें रोक रहा था। 19(1)(f ये कहता है कि आपके पास राइट टू प्रॉपर्टी एक फंडामेंटल राइट है, ये राइट आपसे कोई नहीं ले सकता। जैसा कि आपने देखा है कि फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो आसानी से नहीं लिए जा सकते, एब्सोल्यूट नहीं है बट हाँ इतना आसान भी नहीं है उन्हें लेना। अब ऐसे में स्टेट गवर्नमेंट्स जब जब कोई लॉ लेके आती, कोई लैंड रिफॉर्म एक्ट लेके आती, कोई लैंड टेनेंसी की पॉलिसी लेके आती या लैंड सीलिंग की पॉलिसी लेके आती, तो यहाँ पे 19(1)(f के थ्रू बार बार उन पॉलिसीज को चैलेंज किया जाता। जब पहली बार कोर्ट गए, जब फर्स्ट अमेंडमेंट गवर्नमेंट कर चुकी थी तो उसको लेके कोर्ट गए, उस फर्स्ट अमेंडमेंट में यह कह दिया गया था कि 19(1)(f यानी राइट टू प्रॉपर्टी जो है वो लिमिटेड राइट है, वो कंप्लीट फंडामेंटल राइट नहीं है, फुल राइट नहीं है। उसको ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया गया आर्टिकल 31A से 31B से। अब यहाँ पे ये कह दिया गया कि देश हित में, ठीक है, अगर लगता है सरकार को तो वो किसी पार्लियामेंट को, तो वो किसी की भी प्रॉपर्टी को एक्वायर कर सकती है, प्रोवाइडेड वो प्रॉपर्टी सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट की हो। साथ ही साथ लैंड जो एक्स्ट्रा लैंड थी, सरप्लस लैंड थी, स्टेट गवर्नमेंट्स उसको वापस लेने लग गई। इसी के साथ जब फाइनली कोर्ट जाते हैं तो कोर्ट में दो बातों को चैलेंज किया जाता है। एक, लिमिटेशन ऑफ 19(1)(f, कि 19(1)(f को आपने लिमिट कर दिया। दूसरा शेड्यूल 9, जिसमें यह लिख दिया गया कि कोई भी लॉ अगर शेड्यूल 9 में डाला जाएगा तो उसको कोर्ट चैलेंज नहीं कर सकता। अब शेड्यूल 9 में अधिकतर वही लॉज डाले गए जो लैंड रिफॉर्म्स को लेके थे, और बार बार ये बताया जा रहा था कि आपके जो राइट टू प्रॉपर्टी है या आपके पास जो एक्स्ट्रा लैंड है, जो जमींदारों के पास एक्स्ट्रा लैंड है, स्टेट उसको वापस ले सकती है।
कोर्ट ने Shankarri Prasad versus Union of India में यह कह दिया कि फंडामेंटल राइट को अमेंड करने की पावर पार्लियामेंट के पास है। पार्लियामेंट जब जब चाहे फंडामेंटल राइट्स को अमेंड कर सकती है, जिस तरह से चाहे अमेंड कर सकती है। ऐसी पावर को हम चैलेंज नहीं करेंगे और कोई भी रोक टोक नहीं होगी पार्लियामेंट पे कि वो फंडामेंटल राइट्स या कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड ना कर पाए। बात ऐसे ही चलती गई, आगे चौदह साल हुए। सेवनटीन्थ अमेंडमेंट आता है 1964 में। सेवनटीन्थ अमेंडमेंट में चवालीस और ऐसे एक्ट जो हैं वो शेड्यूल नाइन में डाल दिए गए। अब उन्हीं में से एक एक्ट था पंजाब गवर्नमेंट का। बात होती है 1964 की। Punjab security land tenure act Punjab government pass करती है। अब उस लैंड टेन्योर एक्ट में पंजाब गवर्नमेंट ये कहती है कि जितनी भी सरप्लस लैंड है पंजाब के पास या पंजाब के जमींदारों के पास, वो सारी लैंड हम एक्वायर कर लेंगे, सरप्लस लैंड हम एक्वायर कर लेंगे। ऐसे में एक फैमिली आती है आईसी गोलकनाथ की, हेनरी गोलकनाथ इस फैमिली में। IC Golaknath, Henry Golaknath family में 500 एकड़ की फार्म हाउसेस थे, 500 एकड़ की फार्म लैंड थी। अब ये 500 एकड़ की फार्म लैंड को जब गवर्नमेंट ने एनालाइज किया, पंजाब गवर्नमेंट ने, तो उन्होंने ये देखा कि 30 एकड़ हम गोलकनाथ फैमिली को दे सकते हैं और बाकी की जो साढ़े चार सौ एकड़ के आसपास 470 एकड़ है वो हम कुछ टेनेंट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे और बची हुई लैंड जो लगभग चार सौ सवा चार सौ एकड़ के आसपास आएगी वो स्टेट गवर्नमेंट एक्वायर कर लेगी सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए। उस लैंड का रीडिस्ट्रीब्यूशन कर दिया जाएगा, लैंडलेस लोगों को दे दिया जाएगा। अब गोलकनाथ फैमिली के पास इतनी बड़ी लैंड वो कैसे जाने दे? गोलकनाथ फैमिली कोर्ट पहुंच गई। कोर्ट में पिटीशन फाइल की गई नानी पालकी वाला के थ्रू। फेमस जज थे, आपको नाम पता ही होगा। पालकी वाला कोर्ट में कुछ बातें रखते हैं, कुछ कुछ उन्होंने पिटीशन में कुछ बातें लिखी, कुछ अपील करी और अपील में सबसे पहले उन्होंने ये कहा कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो है वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने ड्राफ्ट किया है, पार्लियामेंट ने नहीं। Constitution of India permanent nature का है, उसे चेंज नहीं किया जा सकता। अगर आपको कॉन्स्टिट्यूशन में कोई चेंज लाना है तो आपको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बिठानी पड़ेगी, पार्लियामेंट के पास कोई पावर नहीं है। साथ ही साथ उन्होंने ये कहा कि अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करते हैं तो आपको डॉक्ट्राइन ऑफ इंप्लाइड लिमिटेशन के तहत, ये डॉक्ट्राइन ऑफ इंप्लाइड लिमिटेशन हमने वाइमर कॉन्स्टिट्यूशन से पढ़ा, वाइमर कॉन्स्टिट्यूशन जर्मनी का कॉन्स्टिट्यूशन, तो वहां पे एक डॉक्ट्राइन दिया गया, डॉक्ट्राइन ऑफ इंप्लाइड लिमिटेशन। यहां पे यह कहा गया था कि सरकारें या पार्लियामेंट सब कुछ अमेंड कर सकती हैं, लेकिन उसके अमेंडमेंट पावर पे कुछ रोक रहेगी। वो अमेंडमेंट पावर पे क्या रोक होगी? वो होगी बेसिक स्ट्रक्चर। पहली बार 1967 में आपकी कंट्री में बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन को डिस्कस किया गया। 11 जज की बेंच थी, आईसी गोलकनाथ, और 11 जज यहां बैठे हुए सुन रहे थे सारी की सारी पालकी वाला की बातें। अब पालकी वाला उनको समझा रहे थे कि कैसे पार्लियामेंट के पास कंप्लीट पावर नहीं है, पार्लियामेंट के पास एब्सोल्यूट पावर नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने की। तो यहाँ पे इसके बाद कुछ और भी बातें रखी गई। कहा गया नाइनटीन वन एफ फंडामेंटल राइट है और फंडामेंटल राइट को पार्लियामेंट नहीं ले सकती। साथ ही साथ ये कहा गया कि फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो सोल हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, इंटीग्रल पार्ट हैं, उन्हें अमेंड करने का मतलब है कॉन्स्टिट्यूशन को डिस्टॉर्ट कर देना। साथ ही साथ एक और बात रखी गई आर्टिकल 368 की। यह कहा गया कि आर्टिकल 368 की हेडिंग ये कहती है कि आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको अमेंड करने का प्रोसीजर 368 में लिखा हुआ है, procedure to amend the constitution. Power की तो कहीं बात ही नहीं की गई। पूरे आर्टिकल 368 में कहीं पे भी टर्म पावर को यूज नहीं किया गया। तो जब टर्म पावर यूज नहीं है तो फिर आपके पास यानी पार्लियामेंट के पास पावर नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने की। ये सारी बातें ये सारी बातें कोर्ट ने बहुत डिटेल्ड में स्टडी करी। साथ ही साथ सेवनटीन्थ अमेंडमेंट को भी स्टडी किया और जहां पे चैलेंज किया गया था कि सेवनटीन्थ अमेंडमेंट में जो पंजाब गवर्नमेंट का एक्ट है इसे नल एंड वॉइड कर दिया जाए, इस पे कोर्ट ने डिस्कशन किया। फाइनली डेलिब्रेशन हुआ। कोर्ट ने कोर्ट के पास एक क्वेश्चन था कि क्या पार्लियामेंट पहली चीज फंडामेंटल राइट को अमेंड कर सकती है, कर सकती है तो कितना कर सकती है, और क्या इस अमेंडमेंट के थ्रू वो राइट टू प्रॉपर्टी ले सकती है। इन सब सवालों के जवाब दिए कोर्ट ने अपनी जजमेंट में। ग्यारह जजेस ने मिलकर एक जजमेंट को लिखा और आपके सामने एक जजमेंट रखी, एक जवाब दिया। अब पहली चीज ये कहती है कोर्ट कि पार्लियामेंट जो है वो फंडामेंटल राइट्स को अमेंड नहीं कर सकती। बियॉन्ड अमेंडमेंट बियॉन्ड अमेंडमेंट की पावर के लिए पार्लियामेंट बैठ, मतलब पार्लियामेंट के पास कोई भी अमेंडमेंट की पावर नहीं है। साथ ही साथ आप देखेंगे कि अगर आपको अमेंड करना है तो आपको एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को बिठाना पड़ेगा। पार्लियामेंट को कहा गया कि अगर आप अमेंड करना चाहते हो तो आप कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को लेके आओ। अगर आपको आर्टिकल 13 याद हो, 13(1 में लिखा है, 13(1, 13 क्लॉज 2, ये कहते हैं कि पार्लियामेंट ऐसा कोई भी लॉ नहीं लाएगी जो फंडामेंटल राइट को इन्फ्रिंज करे। आर्टिकल 368 में टर्म है अमेंडमेंट, आर्टिकल 13 में टर्म है लॉ। कोर्ट ने कहा कि अगर आर्टिकल 368 के तहत कोई भी अमेंडमेंट होता है हम उसे आर्टिकल 13 में लॉ मानेंगे, और अगर वो लॉ फंडामेंटल राइट को इन्फ्रिंज करता है तो हम उसको अलाउ नहीं करेंगे। तो यहां पे कोर्ट ने कहा कि हम डेमोक्रेसी को प्रोटेक्ट करके रखेंगे पार्लियामेंट की ऑटोक्रेटिक पावर से, और आज हम कहते हैं कि फंडामेंटल राइट्स जो हैं या फिर फंडामेंटल राइट्स को अमेंड करने की पावर जो है वो पार्लियामेंट के पास नहीं है। कोर्ट ने यहाँ पे एक और सिमिलैरिटी बताई फंडामेंटल राइट्स की नेचुरल राइट्स के साथ। कोर्ट ने कहा फंडामेंटल राइट्स और नेचुरल राइट्स समान है, जैसे नेचुरल राइट्स को नहीं लिया जा सकता ऐसे ही फंडामेंटल राइट्स को आप ह्यूमन बीइंग से नहीं ले सकते। और कोर्ट ने जजमेंट दिया कि फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो बियॉन्ड अमेंडमेंट है और पार्लियामेंट जो है वो इन्हें अमेंड नहीं कर सकती। इस पूरी जजमेंट के बाद बहुत ही ज़्यादा ह्यू एंड क्राई हुआ।
अब यहाँ पे एक चीज़ ये आ गई है 67 में कि पार्लियामेंट जो है वो फंडामेंटल राइट को अमेंड नहीं कर सकती। अब पार्लियामेंट को इसका जवाब देना था, पार्लियामेंट ने ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट को पास किया। ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट में ये कहा कि पार्लियामेंट के पास पावर है अमेंडमेंट करने की, और साथ ही साथ आर्टिकल 13 और आर्टिकल 368 को भी अमेंड किया। इन सारी चीज़ों को आप देखेंगे, हमने आगे चैलेंज किया केशवानंद भारती में, उसको हम फिर डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन अभी गोलकनाथ का जो मुद्दा है वो यही है कि पार्लियामेंट के पास बिल्कुल भी पावर नहीं है फंडामेंटल राइट्स को अमेंड करने की, और अगर पार्लियामेंट इसे अमेंड करना चाहती है तो उसको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को वापस से कॉन्स्टिट्यूट करना पड़ेगा। तो आशा करता हूँ टॉपिक आपको समझ में आएगा। मिलेंगे अगले ऐसे ही किसी केस लॉ में और आगे की चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए सीरीज को देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। Good bye, take care and God bless you all.